Welcome to Paras homeopathy. मैं हूं doctor Ramdev Lamoria, as a homeopathy consultant. आज हम बात करेंगे Allergic Bronchitis के बारे में, इसके सिम्टम्स को जानेंगे, क्या-क्या कारण हो सकते हैं और इसका होम्योपैथिक मेडिसिन के माध्यम से परमानेंट Treatment किस तरीके से हो सकता है। इसके अंदर खास ऐसी मेडिसिन की जानकारी भी देंगे, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि Allergic Bronchitis क्या है। हमारी जो खास मेन नली होती है ट्रेकिया, उसके द्वारा जो हमारे लंग्स में हमारी श्वास का आदान प्रदान होता है उनको बोलते हैं ब्रोंकियोल्स। इन ब्रोंकियोल्स के अंदर किसी भी कारणवश या एलर्जेंस के कांटेक्ट में आने की वजह से आपकी इनके अंदर सूजन आ जाती है, तो उस कंडीशन को बोलते हैं Allergic Bronchitis। फ्रेंड्स, ये एलर्जेंस किसी भी तरीके के हो सकते हैं, आपकी डस्ट हो सकती है, किसी तरीके की मोल्ड्स यानी फफूंद हो सकती है, जैसे आपके कारपेट्स के अंदर, आपके पर्दों के अंदर या नमी वाले एरिया के अंदर होती है, जिसके लगातार कॉन्टेक्ट में आने की वजह से भी आपको Allergic Bronchitis हो सकता है। आप किसी केमिकल के कांटेक्ट में आ रहे हैं, पोल्यूशन के कांटेक्ट में आ रहे हैं या इस तरीके का कोई धुआं आपके शरीर में या श्वास में अंदर जा रहा है, तो उसके कारण भी ये चीज़ें डेवलप हो सकती है। या फिर आप पोल्यूशन वाले एरिया में रह रहे हैं या कुछ ऐसी मेडिसिन का इस्तेमाल कर रहे हैं, उसकी वजह से भी आपको Allergic Bronchitis की शिकायत हो सकती है। तो चलिए जानते हैं कि इसके सिम्टम्स किस तरीके के होते हैं जिससे आप पहचान पाएँ। तो सबसे इसका खास सिम्टम है, अगर आपको लंबे समय से लगातार सूखी खांसी बनी हुई रहती है, बार बार खांसी आती रहती है या उस एलर्जन के कांटेक्ट में आने के बाद आपको दिक्कत ज़्यादा बढ़ जाती है। इसके साथ में सूखी खांसी के अलावा हल्का सा बलगम भी आ सकता है, जो बलगम होता है बिल्कुल सफ़ेद या क्लियर कलर का होता है। इसकी वजह से आपको छाती में जकड़ाहट महसूस होने लग जाती है। कुछ मरीजों के अंदर छाती में आवाज़ें आती है, घरघराहट की आवाज़ आते हैं जिसको वीजिंग साउंड बोलते हैं, या बार बार लगातार खांसी आने की वजह से आपको थकान महसूस होने लग जाती है। तो ये खास खास सिम्टम्स होते हैं Allergic Bronchitis के। अगर आपको भी ऐसी शिकायत है तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से ज़रूर परामर्श करें या संपर्क करें। अब बात करते हैं, अगर आपको Allergic Bronchitis लगातार बनी हुई है तो आपको क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकती है। फ्रेंड्स, ये धीरे धीरे स्लोली स्लोली ये एलर्जिक अस्थमा में कन्वर्ट हो जाता है, तो इस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। अब बात करते हैं कि इसका होम्योपैथिक मेडिसिन के माध्यम से कैसे Treatment हो सकता है। आप जहां Allergic Bronchitis की बात करते हैं तो इसका आसानी से होम्योपैथिक मेडिसिन के द्वारा Treatment किया जा सकता है अगर आप प्रॉपरली Treatment लेते हैं। सही तरीके से मेडिसिन सेलेक्ट करके आपको दी जाती है, पूरा खान पान का ध्यान रखते हैं और सही समय तक आप Treatment लेते हैं तो आसानी से इस चीज़ को प्रॉपरली क्योर भी किया जा सकता है। तो चलिए बात करते हैं कि होम्योपैथी की जो मेडिसिन होती है किस तरीके से ट्रीट करती है। होम्योपैथी की मेडिसिन बिना किसी साइड इफेक्ट के आपकी इम्यूनिटी पर, आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हुए आपकी जो धीरे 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 सूजन को खत्म करती है और जो एलर्जेंस के कॉन्टेक्ट में आ रहे थे आप, वो धीरे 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 इस चीज़ को ख़त्म करने लग जाती है। तो चलिए बात करते हैं ऐसी खास मेडिसिन के बारे में। तो सबसे खास मेन मेडिसिन है friends arsenic album. Arsenic album उन कंडीशन में ज़्यादा काम आती है जिनको बार बार सूखी खांसी आती है, छाती में जकड़ाहट महसूस होती है, साथ ही में श्वास लेने में उनको तकलीफ होने लग जाती है। ये कंडीशन रात को बढ़ने लग जाती है या जब लेटते हैं तो खांसी और तेज़ हो जाती है। ऐसी स्थिति के साथ में आपको बेचैनी या घबराहट का एहसास होने लग जाता है तो आप आर्सेनिक एल्बम का इस्तेमाल कर सकते हैं। आर्सेनिक एल्बम थर्टी पावर को आप ले सकते हैं, इसकी दो या तीन बूंद जीभ पे डाल के ले सकते हैं, आधा कप पानी में भी इसको यूज किया जा सकता है। अब अगर आपकी आर्सेनिक एल्बम से ये खांसी ठीक नहीं हो पा रही है तो नेक्स्ट मेडिसिन कौन सी आपको इस्तेमाल करनी चाहिए, इसका नाम है स्पोंजिया टोस्टा। जहां पर इसकी सीवियरिटी और ज़्यादा बढ़ जाती है, बहुत तेज़ तेज़ खांसी आने लग जाती है, बहुत सूखी खांसी आती है, बहुत तेज़ आवाज़ के साथ अगर खांसी आती है, छाती में जकड़ाहट ज़्यादा महसूस होने लग जाती है, तो उन कंडीशन के अंदर आप स्पोंजिया टोस्टा का यूज़ कर सकते हैं। और ये जो चीज़ें होती है खांसी के अंदर, अगर आप गर्म पानी पियेंगे, गर्म कुछ चीज़ पियेंगे तो उसमें रिलीफ मिलता है, ये इसका खास मेन इंडिकेशन है। तो इन मेडिसिन का आप यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारी Homeopathy के अंदर ऐसी मेडिसिन आती हैं जो allergic bronchitis में यूज़ की जाती है। वो डिपेंड करता है आपके कॉन्स्टिट्यूशन, फिजिकल और मेंटल के अकॉर्डिंग जो भी सिम्टम्स होते हैं उनको मैच करके दी जाती है। तो अगर आपको लंबे समय से ये समस्या है तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से परामर्श करके treatment ले सकते हैं। आप चाहते हैं हमारे से परामर्श करना तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर के द्वारा अपॉइंटमेंट लेके आप कंसल्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, हमारी जानकारी अगर आपको अच्छी लगती है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना नहीं भूल। मिलते हैं नई जानकारी और नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।